आनद महिंद्रा शोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहने वाले इंसान है वे महिंद्रा एंड महिंद्रा गुरूप के करता धरता भी हैं इसलिए समाज में अक्सर वे अपने ट्वीटर हैंडल के पेच से अपनी सोच और विचार को लोगों के सामने रखते रहते हैं लेकिन इस बार उनके द्वारा शेयर की गई एक तस्वीद ने शोशल मीडिया में बवाल मचा दिया है क्या है मामला चलिए जानते हैं दरसल इस बार मौका देश की अजादी के 75 वी वर्षगाट को सलिब्रेट करने का है तो जाहिर है देश के नागरिक होने के नाते आनन महिंद्रा भी इस बार अजादी के अमरत महुतसब का हिस्ता है जिसके चलते उन्हें हर घर तिरंगा कैंपेइन के तहट सम्मानित करते हुए पोस्ट मास्टर जनरल मुंबई स्वाती पांडे द्वारा एक तिरंगा दिया गया जिसकी फोटो खुद आनन महिंद्रा ने अपने ट्वीटर हैंडल से पोस्ट कर दी सुनने में आपको ये वाक्या अभी एक आम वाक्या जैसा ही लग रहा हुगा लेकिन आनन महिंद्रा द्वारा शेयर की गई इस फोटो ने उन्हें लोगों के ट्रोलिंग का शिकार बना दिया है दरसल इस फोटो में दिक्कत कुछ नहीं है दिक्कत है तो फोटो में दिख रहे तिरंगे में नहीं समझे दरसल फोटो में दिख रहे तिरंगे में तीनों कलर में समानता नहीं है क्यानी नारंगी रंग ज्यादा दिख रहा है और हरा रंग कम दिख रहा है जिस कारण लोगों का गुस्सा आनन्द महिंदरा पर निकल रहा है जैसे एक यूजर ने आनन्द महिंदरा के ट्वीट को टैक करते हुए लेखा यानि यूजर द्वारा आनन्द महिंदरा को कहा जा रहा है कि ये ट्वीट डिलीट करें और माफी मांगें इससे पहले कि वो ट्विटर हैंडल पर ट्रोलिंग का शिकार हो ऐसी एक यूजर ने आनद महिंद्रा के ट्विट पर लिखा यानि तिरंगे में दिखने वाले तीनों कलर का बरावर होना जरूरी है हाला कि अभी दग आनद महिंद्रा के पेज पर उनका ये ट्विट बना हुआ है यानि इसको डिलीट नहीं किया गया हाला कि इस बात में कोई दोराय नहीं कि इस फोटो में दिख रहे तिरंगे में नारंगी रंग यानि केसरिया रंग सफेद और हरे के मुकाबले ज्यादा दिख रहा है आपका इस मुद्धे पर क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं झाले जरूर भी जरूर बटाँ झाले जरूर नहीं कि रहा है